वाहे गुरुजी का खालचा वाहे गुरुजी की फते है विशा दस्वंत है गुर्मत विच दस्वंत दसंकलब बारत बारती मजबह विच दान दा जड़ा है बौत महतव दस्या गया है और वेदिक कालतों ए प्रथा जड़ी है चल दी आ रही है शुरुआत सी देवी देवतियानों खुश करन लेई कदी समगरीदा दान देना मन्या गया इत्थों तक के कन्या दान, पुत्तर दान, पशु दान वी पर चलत होया और प्रीष्ट लोगा ने इस दान नू इनना एक्स्प्लाइट कीता के मन्नू समिर्थी वेचे लिख्या के पुजारी लोकां तों जेकर लोक जेकर पुजारी जेड़े ने प्रीष्ट ने जोर जबरदस्ती नालवी दान लवे तो दा विरोध ना कीता जावे पर गुर्णानक दे सिख धरम दे वेच जेड़े वांड चकना ते सरबाद दा पला जेड़े तिन गुर्णानक साब ने असी आम तोड़ते मनिफेस्टों के दन्या किर्ट करना नाम जपना ते वांड चकना ते फिर साड़ी असी रोज अरदास वेच एक गल कहने हैं सरबाद दा पला वांड चकना ते सरबाद दे बले विच्चों जड़ा है दसवन दा से धान ते जड़ा है आया है का हर कौम जड़ी है और उदा कोई न कोई उदेश हुंदा है और उन्हों सफल होन लेई अपने अनुआईयां तो या अपने मनन वाले यां तो से होग लेना पेंदा है जिमें इसलाम दे विच्च जकात है इसे तरह सिक धरम दे विच्च जड़ी है दसवन त दी गाल किती गई गुरुणानक साब तो सिक्की शरू होई और एह लहर दारूब बनके विक्सत होनी शरू होगयी और G mend one day और और उनी ओए और होरग चीजआ दी जरूरत पैन दी रही दान दी सौलतां दी एह जरूरत वाले शरू होनी उन्होंदा इा और गुरुणानक साब ने केवल दार्मक क्रियामा वाली ध्यान नहीं दिता बलके लोगां दियां या अपने सेवकां दियां जरी या दुनियावी लोड़ा ने उना वल्वी ध्यान दिता और जिमें मैं पहले कहा सरबादे भले दी गल उदे विच्चोई फिर जीडी धरमशाल दिस्थापना जेडी होई और धरमसाल दा जेड़ा विकसत रूप है ओ गुर्दवारा और मैं शायद है थे पहले कैच दस चुकियां के भाईकान सिंगना बने गुर्दवारे दी जेडी डेफिनिशन महान कोश विच लिख है उस विच्चों ही पता लगदा है के जेड़ा सिंग धरम है इजे विच जेड़ियां लोकां दियां सहूलता लई की की किता जान दै तो ओ कहन देने के जेड़ा गुर्दवारा है उदी परभाशा विचे के एक आत्मक सोमा ता है ही है अगर प्रणा इतिहास देखो तो सर्बाद बले लई गुरु साब ने कस्बे और शेर वसाए पानी दी पूर्ती लेई बोलियां बनाईयां खूब बनाई नवे शेर जेड़े वसाए उना विच खास करके जेड़े असी उंगला ते गें सक देयां गोएंदवाल साब, अमरस सार, अनांध पूर साइब, कीरत पूर साइब इस शेर तब वसाए वसाए नाल दे नाल फिर उना ने ये थे मार्कीटा भी बनाईयां ताकि जेड़े लोग ने, जेड़े गुरु घारवल आन सरबादे बले दे कंसेप्ट नू लेंदे हुए ओ अपने जेड़े अपने एकोनमी जेड़ी है उना दा जेड़े बिजनस है ओ भी कारसकन तो ए जेड़े दसवंत दी गाल किती गई यह उस तो निकल दी है सारीयां के सरबादे बले तो दी गाल कर दे हैं जदों सी उस तो निकल दी है और दिखिया जावे ता जेड़ा दान शबद है यह सिख्धी विच बोता परचलत नहीं है इस शबदे प्रति सतकार नहीं है दान दे विच दो प्राब्लमाने एक ता जड़ा देन वाला है उदेच हंकार आ सकता है लेन वाले च इन्फिरिटी कंप्लेक्स आ सकती है लेकिन गुरु ने जड़ा दस्वंत दा कंसेप्ट दिता संकलब दिता कि गुरु दी गोलक विच पाऊ और उत्वों फिर सारे नू एक आइडियल तरीके देनाल सारे दा जड़ा है उदी मदद हो सके उताई गुरु दा मुँ गुरु दी गोलक जड़ी गाल किती गई पर इस दस्वंत नू एक आइडियल तरीके नल कि में सानू आज दे दिन आज दी इस समाज वेच या आज दे इस महोल दे वेच किस तरह यूज करना चाहिए इस बारे बड़े स्वाल जड़े ने हो किते जान देने पर पाइंसो साल पहले गुरु नानक साब ने गाल कहती सी अकली कीचे दान तो एक अकल नल दी गाल किती असी आज दा जड़ा ए टॉपिक जड़ी दस्वंत दे उत्ते रखे हो सिरफ इसली किता है कि असी दस्वंत दे ना थे ओई कुछ हो रहा जड़ा पुराना मैत्यास दसे है उस गाल नो दस्वंत दे उते सानू आज इंडिविज्युली किस तरह सानू दस्वंत यूज करना चाहिए इंडिविज्युली भी और कॉलेक्टिली भी ली भी क्योंकि मैं फिर कह रहा है कि गुरुद्वारे दे विच आज भी मैं किसे दाई कोई ब्यान पढ़ और यसी किसे ख़बार विच क्यों कहने दे जी कि तुसी गोलग का चंच पैसे पाने ही बंद कर दे मध़ा तुसी अपनिया सारी इंसीचूशना ही बंद कर दे ओ。 स्वाल ते है कि ओ दस्वंत यूज के में हो रहा है उसनू उसनू ठीक के में कार सकते हैं सी ओ उस वल ध्यान ना देके कि एक जड़ी है उदे रस्ते ही बंद करवा देने मैं नहीं समझदा कि इस जाइस गल है असी अपने जड़े बड़ी बड़ीयां फिर दे चो गल्ला नि गल कीती है अकली पढ़ कर बूजी है तो ए जरियां सारियां गल्ला ने दस्वंत नू किस तरह आज दे यूग विच आज दे समहोल विच दस्वंत की कंसेप्ट है और किस तरह सानू दस्वंत नू यूज करना चाहिए मैं प्रफेसर मंजीत को और जिनू बेंजती करांग आज फते ना साच पाईए वाह गुर्जी का खालसा वाह गुर्जी की फते जिवें तुसी मेरे तो पहला रूहानियत दियां उडारियां लाईयां ने जिवें विच जी ने सानू बारा मान दे रहीं जो दी असलियत है जो बाणी दे रहीं सानू अकालपुर्खवलों जरी सिर्जी होई कायनात है परकिती है ओदे नल जोड़े आए जना कालदा मेरा विशा सी संगत ते पंगत संगत ते पंगत ने सांजी वालता नू जनम दिता आपसी पाईचारे नू जनम दिता मनुखी सद पावना मनुखी एकता नू जनम दिता ते एस संगी वालता ने एक ठे होके फिर एक किर्ट किती उस किर्ट दे रहीं एक कमाई किती उस कमाई दे विच्चों जेरा हिसा कड़े आए उनू दसवंद क्या गया है पाई गुर्दास जी केंदेन के किर्ट विर्ट कर तर्म दी लैपर साद आन वर्तंदा गुर्शिक खानू दे कर पिच्चों बच्चया आप खवंदा गुर्मक गाड़ी रहा चलंदा ये जरा साधा सिदान ते गुर्णानक पाशादी देने किर्ट करो नाम जपो ते वांड शको वैसे थोड़ा जया मैं कई वार मैं सोच दी निया के एनू थोड़ा जया अपन जेकर सोचिए किर्ट करो वांड शको ते नाम जपो किर्ट करनी है जहां किर्थ करो नाम जपो ते वंड शको जहां किर्थ करो वंड के शको जदो ए बिर्तियां दो साड़े विच हो जान गिया फिर साड़ा जड़ा मन है वो नाम जपन वाला बन जावेगा कई जोड़ देने के नाम जपो किर्ट करो पर मैंनू योँ पर तीतू दे के गुरु साब ने पहला मनुख नू किर्ट दे नाल जोड़े है के हाथ पाउ कर काम साब चीत निरंजन नाल नमा कहे तिलोचना मुखते नाम समाल ये जरी पंक्तिया के हथां पैरां दे नाल किर्ट करनी है किर्ट करके आप भी खामना है ते दुजियानों भी खमोना है तेन शबद ने दसवन्द दान ते टेक्स दसवन्द दा दसवां हिस्सा दस नक दसा नोहां दी किर्ट दा दसवां हिस्सा तर्म हित वरतना है इसलाम दे विच चालिवां हिस्सा तर्म दे बाबत वरतना है इसाइयत दे विच दसवां हिस्सा तर्म दे बाबत वरतना है ऐसे परकारी हिंदू तर्म दे विच भी 21 ते 21 हिस्सा रख्या गया है कि उन्हाने तर्म अर्थ जूज करना है होने इत्थे जरी गल लों दी है कि दान दी दान हिंदोस्तान दे विच दो तरान दे मनुख मजूद सन एक हैगे सन जो जबरदस्ती खोन वाली वो सन राज बादशा जहां समेदी हकूमत एक है किसी मंग के खान वाले डर पैदा करके कि जे तू आए गान दा दान कर देवे जे तू एन्ने पैसे दा दान कर देवे जे कर एन्ने सोनी दा दान कर देवे ते ए दा फल दुगणा तिगणा ते नू इस तरा मिलेगा इसी लालची बिर्ती के लालच पैदा करके दान लेना ते जेरा दान लेनदा सी ओभी लालची सी जेरा दान दिनदा सी ओभी लालची सी दो में पासे लालच सी ते जे नमबर ते उन्दा टेक्स टेक्स लोकां दा गला कुटके लगाया जानदा है क्योंके पामें टेक्स कोई भी है, कोई भी देके उन्हों खुश नहीं हुदा के सरकार साधे को लो, ए टेक्स क्योंके जदो हकुमता, सरकारान टेक्स लगाँ दियाने, मनुखा नू दबाके लगाया जान द है, ओ कोई खुशी ना पर रणि तियार नहीं, प्रन्तु जेड दस्वंद है ओ हर कोई अपनी मायक जिन्नी ओधी प्रॉपर्टी है जिन्नी ओधी इंकम है ओधे विचों कड के खोशुंद है गुर्णानक पाशा ने जदों साच दा नारा लाया है के मार्या सिक्का जगत विच नानक निर्मल पंथ चलाया जदों जगत दे विच निर्मल पंथ दा पाव है के दो रस्ते चल दे पै ने विच कारो रस्ता कड दिता है गुर्णानक पाशा ने किसे नों नी क्या सिक्ख बनो गंगा मैं सिखा दे गिंधी बनोड़ी है जो गिरावटा सान सान्य हिंदूस तान्य और मिक थे समाज के इस लोका नू उपर चुकन दे लई के जे जीवे पतलती जाए साब हराम जे ताखिश खाए ए जिन्यां तिन्य गला में कितियां ने गुर्बानी दे फुरुमान लाके एतिन्य परकार दे समाज तो चुकन दे लई आक़िश जे नाल संगत जुड़दी है और संगत जेरी पैरां दे हिलधां लिताडि होई सी और से संगत दा एकाथ गुरुसाब जीने ज़र जो अपने नाल ज पाया और नानो किरत करंदेवाले पासे लाके और किरतदे विच्छों कर तार पुर नगर वसाया पहला जमीन मोल लैके उथे नगर वसाया फिर लोकानों उते वो सेबा अपने हथी कीता करतार पोड़तों बाद गुरू अमरदास जी ने गोईंदवाल नू साया खडूर साब शोटा जया नगर पहला वस्या सी फिर वो साया फिर आन सक्तगूर खडूर खडूर साब नादा पहला पेंट से प्रंतूर जी विकास कीता और नू गुरू अंगर देव जी ने कीता है दुझा नगर जेरा वसाया सी जमीन मुल लेके और सी गोईंदवाल गुरू अमरदास जी ने और जमीन मुल लेके और थे नगर वसाया हिंदोस्तान दे विच जेरे वेलर लोग सान उनना दा बोल बाला सी जेरे किर्ती सान जेरे किर्त करन वाले सान जिनना दे हथां दे विच कुछ करन दी कला सी उनना दे विच तरखान, लोहार, मोची, सुने आरे जिनने भी ए लोग सन उनना नू नीवियां जाता थे कैके दुरकारया जानदा सी गुरु अमरदास जी ने गोईंदवाल दे विच पहला वपारक केंदर स्थापत कीता है लहोर नू जान वाला मुख रस्ता सी दिल्ली तो लहोर नू जाना होवे गोईंदवाल मुख में रोड दे उते पैंदा सी ओस समय सुल्तानपोर लोदी जेरा गोईंदवाल आपस विच नेडे नेडे दोमें शेहर ने दोमें जेरे सुल्तानपोर सी वो पारक केंदर रहा है मुगल हकूमत दे समय दे उते ते सुल्तानपोर दे नाल ही गोईंदवाल साब दा वसेबा होया गुरू साब जीने उते किर्थिया नू उच्चा दर्जा देखे उना दा मान सर्मान किता तिज्जा नगर वस्या है सिखां दी राजता नी किहा जानवाला अमरत सर्व ये जिनने नगर वसाए जारे ने ये सिखां दी करक माई दे विच्चों जेरा गुरू करनू अरपन हिसा है गुरू नानक पाशा दी निजी जैदाद ननकाने विच्च है राये पोएदी तलवंडी दे विच्च है प्रंचु नगर वसारे ने रावी दे कंडी आके करतार पूर गुरू अमर्दास जी दी निजी जैदाद प्रंटू नगर वसारे ने गोइंदवाल ये सारे नगर जरे ने ये सिख कौम दे ली जहां ओना लोकां दे ली बनाए गए जो गुरु साब जी दे नेड़े लगे जहां गुरु साब जी दी सिख्या दे अंसार ओना दे नेड़े लगे कोई पेन पेता नहीं, कोई जात पात नहीं कोई तर्म दे तर्म दा वितकरा नहीं सी रख्या जानदा के उस तर्मनास बंदत है एनू इत्थे वसोणा नहीं अमर सार दे विच बविंजा 52 पर कार दे जरे जिनना नू आर्टिस्ट सा जिनना दे हथां विच कला सी उत्थे वसाया गया ते किसे समय 84 तो पहला अमर सार पूरे एशिया दा वो पारक मुख के अंदर मन्ने जान दा सी जे दे विच कपड़ा मेन करके कपड़े तो इलावा हथा दिया बढ़िया हो या ते खान पीन दे विच अज भी पूरे एशिया दे विच अमर सार दा नंबर वन दे उत्ते उत्तों दे पापड़ मन्ने जान दे ने अज पामे जित्ते मर्जी बांजान प्रंतु ए जेरे किते ने जेरे बजार ने जेरे जिननेवी दरबार साब दे नेडे नेडे बजार ने तुसी कदी फिरके कॉम के वैको तांग तांग बजार ने ओ सारे गुरु रामदाज जी नै आठा मंडी के ओ बजार ने गुरू साप 있지 ने अपने हलोका नों गुर्षय林 क których सेवा लंगत आ कर सिख दे कोल देन दे लई तान दौलत नहीं ओदे कोल पशुने ओपशुआं दी सेवा करदा है जेकर ओधी उलाद ओचौंदा के मेरी उलाद गुरु कारदी सेवादार बने तो अपने पुत्तर जेडे ने ओधस्वांद दे रूप दे वेच गुरु कारणू अरपन करदा इस पर कारगूर अरजन देव जी ने बाद दे वेच तरन तारन शिरी हागो बेंद पोर ते करतार पोर तेन नगर वसाए वड़े वड़े स्रोवर बनाए बॉलिया लवाईया ते शेहर्टां वाला खू बनाया एन्नी वड़ी सल्तनत रही है हिंदोस्तान दी पूरे विशाब दे वेच कदी बोल बला रहा हिंदोस्तान दी सल्तनत दा प्रंतू शेहर्टां वाला खू किसे पादशा जा किसे बादशा जा किसे समराट ने अजेता कनिल लवाया शेहर्टां वाला सब तो वड़ा खू हमरसर दे वेच लोकान दे लई अपने परवार दे लई नहीं के मेरे परवार ने थो पाणी पीना है मेरे परवार ने जमीना पालनिया ने मेरे परवार ने थो गुजारा करना है लोकाई दे लई क्योंके वेखो जेडा किसे दा दुख समझ दा है ओ इंसान है जेडा किसे दे दुख नू समझ के उन्हों मजाक डूंदा है ओ इंसानिएत दा उदे विच कोई गोंड नहीं गुरू साव जी ने वेख लियाके लोकान दे कोल रहनली कारण नहीं नगर्वसा दें लोकान बेख लियाके इना दे कोल किर्थ करन दे लइ इना नो कोई सादन मुहया नहीं करवाए जा रहे उन्हानों दुकाना खोल के विच बिठा देता, किराया नहीं ले आठेके दारी नहीं कीती, उन्हानों क्या के किर्थ करो, ते किर्थ करके अपने परवारदा पालन करो. ते जे नंबर दे उते पाणी दी थोड सी दुनिया दे विच, पंजाब दे विच, जे कर कोई साड़े वरगा नीवी जादा बंदा खूते जाके पाणी परदा सी, ते ओदा ओ हशर कीता जान दा सी, किर्थ कुलना कदी खूते लागे जान दी हिम्मत नी सी कर दिया, पहली जेडा मर जी आवे, पशू तक जाके पाणी जेडे सी, ओब बॉलियां थे, खूआ तो पी लेंदे सी, क्योंके ओ लोकां दे ली बनाए गए सन, किसे एक जात दे ली जाए, एक तरम दे ली नहीं बनाए गए सन, ये जिन्नी मायक साहता आ रही है, गुरू रामदास जी न नानक रहा पशाने से, के करक करक के जरी आपां कमाई कर दे है, कार पेटा साड़े कोल उंदी है, ओदे विचों कमाई दे विचों पेटा जरी है, ओगुरू करनू चलों दे ली पेट करनी है, एसे बड़का थी गुरू हार गोविन साब जी ने दो स्टेप अगे चुके, के जेकर, जेरा भी गुरू कर विचावे, ओचंगी नसल दे कोडे, शाष्टर, ते जंगी समान जेरा है, ओगुरू करनू पेट करे, एस सारिया चीज़ा जेरिया ने, एस दस्वांद दे राही चाल दिया पईया ने, क्योंके गुरू कर दे विच जो कुछ बंदा प्या गुरू द्वारा जो कुछ चलाया जा रहे है, लंगर चल लिया, दस्वांद दे नाल, गुरू कर वलों शेर बनाएं गए, दस्वांद दे नाल, तरंतारं दे विच कोडी खाना खोलिया गया, इन्ने होस्पिटल ने मेंटल होस्पिटल बाद विच खुले, पहला दुनि गुरू कोडी खाना खोलिया, अज भी चल दा पे है, उते ओना दा वो सेबा कीता, गुरू हर्गोबेन साब जी ने फिर दुजी गले के जेडा सिक, कुछ लेंद दे लिए गुरू का रहे है, गुरू कोल जिन्नी माया, जिन्ना तान दौलो तुन्दा सी, गुरू साब हो गुरू साब ने बैंक बैलंस नहीं बनाए के मैं अपने पुत्रा वास्ते दे रहा, दास गुरू सहबान दा जीवन पढ़के वेको, चोण सिर्फ सेवा दे सिर्थे किती जान दी सी, गुरू गदी दे लई, ए जिन्नीया चीजा चलिया ने, जिन्ने कार्ज चले ने, सार केवल दवा खानने तो भी बड़ा सी, क्योंके दाराश को दे, इलाज दे लई, गुरू हर है साब जिन्ने दवाई पे जी सी, एक सेख जिमेपाई साब ने पहला दसिया है, के एक गुर्दवारा जेड़ा है, ओ केवल तार्मक स्थान नहीं है, ओ स्थान है, गुर्दवा जिए जीवन दा एक एक पल ओ दे गुरू दे हुकम दे अनुसार बतीतों न, जेरे गुर्दवारे ने एसाननू सिर्फ तार्मक सिख्यानी दिन्दे, ए साड़ी हर पक्तों अगवाई कर देने, ए सारिया दियां, सारियां गलां दवा खाने किते सान गुर्दवारे दे व बच्यानू सिख्या देन दे लई, स्कूल किते खोले गए, गुर्दवारे दे विच, राई निति नू अगवाई दे लई, एकट किते हुंदे रहे, गुर्दवारे दे विच, पंथते जदों मुसीबत बढ़ियां, बिपता बढ़ियां, एकट किते होए, फैसले किते हो किसे देकार नहीं ुदुग रे ने जिर्यर गुर्द्वारे ने एक एवल गुरू दुबारे होए सोजी पाये जी उपनी ँधन 2 अधी सद्वी जीवन दी वह सनुग गुरू Nous अभी नगल नाभि उख्रा नाम दा जेदा सथान है और गुरु वहर कृश्ण जी दे नाम दे नाल जानेया जानदा है कि गुरु साब जी उथे कोज दिन रह उथे विचार होई नौवे पाश्या जी ने कीर्टपुर साब तो बाद तमताण नुँवसाया तमताण तो बाद अनांदपुर जीने अपने वड़े पुतर बाबा गुर्दित्ता जीनूं हुकम दे के ओना दे रही सारे नगर दी जड़ी उसारी है ओकरवाई सी कीर्थ पूर साथ तों तमतान तों बाश्री अनंद पूर साथ नौवे पाशा जीने वसाया ते एथे वी ओवे ही जिमे पहले नगर वसाय सारी सान क्योंकि पहाड़ी एलका है फिर इह फिर थोड़ा त्यान देना के झाल जालग दे पहाड़ी यां थे थले किता आले तो आले जरे किले ने ओबनवाएं ते बाद विच पॉंटा सावदा जरा निर्मान है ए दास गुरु सहबान ने ए नगर वसाए ने 1708 तक जिने में तानू 1810 नगर दसे ने कोई शोटे शोटे होड कस्बे ने जरे पिंडा थावाँ दे उते गुरु साब जी ने वसाए उस लोड नू दसवंद दे राही पूरा किता जो ओ चोंदे सन सत्ता ते बलवंड अपनी बेटी दी मेरिज वास्ते गुरु साब को रखम मंग देने ते ओ सारी जरी कहाणी बड़ी लम्मी है ते गुरु अरजन देव जी दे नाल उनना दा जिरा थोड़ा जया पिछोकर ज्रा जुड़ा जुरता पिछे अठो फिर माफी मंग के नाल जुड़े ने जिरा भी कोई लोड बंद जांदा सी पामियो किसे भी फिरके नाल किसे भी तरम जातनास बंदत है कि जो जी आवैसो рाजी जावे कि कोई खाली नहीं सी जांदा